नमस्कार दोस्तों, the GS platform YouTube channel में आपका स्वागत है। तो देखिए, ये बाल विकास एवं बाल मनोविज्ञान की सीरीज का अगला वीडियो है। इससे पहले मैंने काफ़ी वीडियो बनाए हैं बाल मनोविज्ञान यानी साइकोलॉजी के ऊपर, तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखे हैं तो प्लेलिस्ट में जाकर आप वीडियो को देख सकते हैं। तो देखिए, इस वीडियो में एक और सिद्धांत की मैंने डिस्कशन किया है जो कि है समूह कारक सिद्धांत। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि आप हमारे इस चैनल the GS platform को इस तरह से सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि आपको नई वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो अगर आप सी टेट, यूपी टेट या सहायक अध्यापक भर्ती लिखित परीक्षा, इन सभी परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को, जो कि है समूह कारक सिद्धांत, जो कि Thurston ने दिया है। ठीक है, तो ध्यान रखेंगे इस चीज़ को। तो पहला देखिए, यहाँ पर हम बात करेंगे Group Factor थ्योरी, समूह कारक सिद्धांत। देखिए, समूह कारक सिद्धांत क्या है कि देखिए, बिने ने एक कारक सिद्धांत दिया था बुद्धि का, ठीक है। इसके बाद चार्ल्स स्पीयरमैन ने द्वि कारक सिद्धांत दिया था, लेकिन Thurston और गिलफोर्ड इन दोनों सिद्धांतों से सहमत नहीं हुए, तो उन्होंने उनके सिद्धांत की आलोचना की तथा अपना एक नया सिद्धांत Thurston ने प्रतिपादित किया था, जिसको देखो समूह कारक सिद्धांत कहते हैं। तो इनका कहना यह था कि बुद्धि में केवल एक तत्व या दो तत्व नहीं होते हैं, बुद्धि काफ़ी संघटकों को मिलाकर बनती है, यानी उसमें कई चीज़ें पाई जाती हैं, उन सभी को मिलाकर उन्होंने अपना समूह कारक सिद्धांत दिया। उनका मानना था कि बुद्धि के निर्माण में काफ़ी चीज़ों को मिलाकर इस चीज़ को, बुद्धि को बनाया गया। ठीक है, तो देखिए, इस चीज़ में मैं आपको बताना चाहूँगा कि जो Thurston थे एक प्रसिद्ध अमेरिकी मनोवैज्ञानिक थे, मतलब अमेरिका के रहने वाले थे। इन्होंने देखिए स्पीयरमैन के सामान्य बुद्धि का जो सिद्धांत था द्विकारक, उनको अस्वीकार कर दिया था और इन्होंने महसूस किया कि बुद्धि को कई मानसिक योग्यताओं में विभाजित किया जा सकता है। तो इस प्रकार उन्होंने थार्नडाइक की तरह बुद्धि की अनेक योग्यताओं का योगफल माना है बुद्धि को। ठीक है, थार्नडाइक की तरह बुद्धि को अनेक योग्यताओं का योगफल माना है, परंतु लेकिन उनका जो विचार है थार्नडाइक के विचार से भिन्न था, क्योंकि देखो थार्नडाइक थे, उन्होंने मानसिक योग्यताओं को पूरी तरह स्वतंत्र माना, लेकिन Thurston का क्या कहना है कि मानसिक योग्यताएँ एक दूसरे से मिली हुई हैं और सब मिलकर कार्य करती हैं। ठीक है, तो ध्यान रखेंगे इस चीज़ को। तो चलिए इस स्लाइड में हम देखते हैं चार्ल्स स्पीयरमैन के सिद्धांत की आलोचना Thurston तथा गिलफोर्ड ने की थी। सीधा सीधा ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि स्पीयरमैन के स्पीयरमैन के सिद्धांत की आलोचना किसने की थी, तो Thurston और गिलफोर्ड ने। ठीक है, आगे देखिए, इन्होंने कहा था बुद्धि में केवल दो कारक ही नहीं होते हैं। देखो, दो कारक की बात क्यों कही, क्योंकि स्पीयरमैन का जो सिद्धांत था, जो पिछले वीडियो में मैंने डिस्कस किया था, उसमें दो कारक सिद्धांत बताए गए थे। तो इन्होंने कहा कि केवल दो कारक नहीं होते हैं, इसी कारण Thurston ने समूह कारक सिद्धांत का प्रतिपादन किया। उन्होंने कहा कि बुद्धि काफी मानसिक योग्यताओं का एक समूह होती है। ठीक है, तो आगे देखिए, Thurston के अनुसार बुद्धि के अंतर्गत प्राथमिक मानसिक योग्यताओं का एक समूह पाया जाता है। तो इन्होंने सात प्राथमिक मानसिक योग्यताएं दी थी। ठीक है, देखो Thurston का कहना था कि बुद्धि सात प्रकार की जो मानसिक योग्यताएँ होती हैं उनका एक ग्रुप होता है, जिनमें शाब्दिक बुद्धि, शब्द प्रवाह यानी वर्ड फ्लुएंसी, न्यूमेरिक बुद्धि, ठीक है, या स्पेशियल या मेमोरी या परसेप्चुअल स्पीच, ठीक। तो वो सब चीज़ें यहाँ पर आगे वाली स्लाइड में है। देखिए यहाँ पर जो यहाँ पे उन्होंने सात प्रकार की जो बुद्धि की विशेषताएँ बताई हैं कि बुद्धि इन सब चीज़ों को मिलकर बनती है, तो वो चीज़ यहाँ पे देखो आपको समझना होगा, क्योंकि देखिए पिछली स्लाइड में यहाँ पे लिखा हुआ है कि इन्होंने सात प्राथमिक योग्यताएँ दी थी। तो सात प्राथमिक योग्यताएँ जो भी हैं वो आपको पढ़नी होंगी, क्योंकि परीक्षा में इस तरह से प्रश्न बन जाता है कि सात प्राथमिक योग्यताएँ किस सिद्धांत में हैं या किसी एक का नाम बताइए, तो इस तरह से आपको समझना होगा। तो पहली देखिए आपकी है वर्बल, जो भी बुद्धि में मानसिक योग्यताओं का एक समूह है, इसी कारण इसको समूह कारक सिद्धांत कहते हैं। तो उस समूह में सात मानसिक योग्यताएं हैं, तो पहली आपकी है इसमें वर्बल। देखो वर्बल का मतलब यही होता है कि शब्द के जो अर्थ, शब्द का जो अर्थ होता है, शब्द के अर्थ को समझने तथा शब्दकोश की योग्यता को शाब्दिक बोध कहा जाता है, या दूसरे शब्दों में कहें कि बोलने तथा समझने की योग्यता को वर्बल एबिलिटी कहते हैं, ठीक है। दूसरा आपका है न्यूमेरिकल। न्यूमेरिकल में है कि संख्यात्मक बोध या गणित समझने की योग्यता, यानी कि जो बालक है या कोई भी व्यक्ति है वो जो कैलकुलेशन वाली जो प्रोसेस होती है या संख्यात्मक चीज़ें होती हैं, गणित की चीज़ें होती हैं, उनको समझने के लिए जो बुद्धि यूज होती है वो न्यूमेरिकल होती है, ठीक है। ध्यान रखेंगे इस चीज़ को। मतलब इसका तात्पर्य यह है कि, कि संख्या के साथ काम करने की जो योग्यता होती है उसको न्यूमेरिकल योग्यता कहते हैं, ठीक है। न्यूमेरिकल एबिलिटी कहेंगे इस चीज़ को, जो संख्या के साथ जो बुद्धि यूज होती है उसको न्यूमेरिकल एबिलिटी कहेंगे। तीसरा देखिए स्पेशियल, देखिए इसे दैसिक या स्थानिक बुद्धि कहते हैं, दैसिक या स्थानिक बुद्धि। इसमें क्या होता है कि कुछ चीज़ जो आकार वाली हैं उनके संबंधों को समझने की जो योग्यता होती है उसको स्पेशियल एबिलिटी कहते हैं। जैसे इंजीनियर तथा ड्राइवर में, इंजीनियर की जो बुद्धि होती है वो चीज़ों को समझता है, या ड्राइवर जो होता है वो भी आ, किसी चीज़ को समझकर, ठीक है, उनकी एक अलग प्रकार की बुद्धि होती है, तो स्पेशल बुद्धि कहते हैं, ध्यान रखेंगे इस चीज़ को। चौथी बुद्धि का प्रकार है परसेप्शन, ठीक है, उस समूह में जो बुद्धि का, मानसिक बुद्धियों के प्रकार हैं वो यहाँ पे दिए जा रहे हैं। परसेप्शन, इसमें पहचान करने की योग्यता होती है, कोई भी चीज़ को हम पहचानते हैं तो वे भी बुद्धि का एक उसमें प्रकार कार्य करता है परसेप्शन, ठीक है। तो इसमें क्या है, इसमें पहचान करने की योग्यता होती है, ठीक है। परसेप्शन का मतलब ये होता है कि कोई भी चीज़ जो हम पहचानते हैं इसमें प्रत्यक्षीकरण कार्य आता है। इसमें क्या होता है कि योजना, समूह या तत्व का जो अर्थ होता है, ठीक है, उसमें शीघ्रता से वस्तुओं को समझा जा सकता है, ठीक है। जैसे कोई चीज़ अगर दस दिन पहले देखी थी, अगर वो ग्यारहवें दिन फिर से आपके सामने आती है तो आपका यहाँ पे कौन सी बुद्धि यूज होगी, परसेप्शन की। आप चीज़ों को याद करेंगे कि पिछली बार ये देखा गया था तो फिर से याद आ गया, तो ये परसेप्शन है। मेमोरी में क्या होता है कि इसमें ज्ञान घटनाओं को याद करने की योग्यता होती है। ये तो मेमोरी यानी जो बुद्धि का एक घटक है, अनिवार्य घटक है, इसमें चीज़ों को हम याद रखते हैं। तो ये भी एक बुद्धि का प्रकार है, यानी कि बुद्धि के संघटकों में से ये ये भी एक है, स्मरण करने का जो काम होता है। तो इस तत्व के अंतर्गत शब्द यानी जो वर्ड होते हैं उनको, वाक्यों को, शब्दों को हम लोग याद करते हैं। तो याद करने की योग्यता को मेमोरी कहते हैं। आगे देखिए वर्ड फ्लुएंसी। वर्ड फ्लुएंसी में क्या होता है कि शब्दों को तेजी से बोलने की योग्यता, अर्थात वाक्य पटुता से दूसरों को प्रभावित करने की योग्यता होती है। यानी जो भी हम बात करते हैं, तेजी से दूसरे के सामने बात करते हैं, उसको प्रभावित करने की कोशिश करते हैं, तो वो क्या है, वर्ड फ्लुएंसी है। तो यहाँ पे देखिए बुद्धि का ये भी एक घटक है, इसमें कोई मेमोरी काम नहीं करेगी, इसमें आपको बोलने की योग्यता ही काम आएगी, ठीक है। तो इस चीज़ को ध्यान रखेंगे कि ये बोलने की योग्यता क्या है, इसे शब्द प्रवाह भी कह सकते हैं। तो इसका सीधा सीधा मतलब यह है कि संबंधित जो समस्याएं होती हैं, जो भी चीज़ें हैं, उनको तेज़ी से सोचने की और तुरंत तेज़ी से बोलने की योग्यता इसमें शामिल होती है। जैसे आपके सामने कोई प्रॉब्लम है तो उसमें आप बोलेंगे कैसे, पहले उस चीज़ को सोचेंगे तेज़ी के साथ और तभी उसको बोलेंगे, तो वो वर्ड फ्लुएंसी है, ठीक है। आगे देखिए इंडक्टिव रीजनिंग। इंडक्टिव रीजनिंग क्या है, इसका मतलब ये है कि आगात्मक तर्क। देखो जब हम क्या करते हैं, इंडक्टिव और डिडक्टिव चीज़ें हम लोग पढ़ चुके हैं। इंडक्टिव में क्या होता है कि पहले हम एग्जाम्पल्स जो होते हैं वो पहले ये समझते हैं, इसके बाद उसी के हिसाब से नियमों को बनाते हैं, ठीक है। तो वही चीज़ यहाँ पे दिया गया है कि आगात्मक तर्क जो होते हैं इनमें व्यक्ति उदाहरणों के आधार पर नियमों का निर्माण करता है, ठीक है, इंडक्टिव रीजनिंग। और उसी में डिडक्टिव रीजनिंग भी है, इसमें पहले नियम सीखे जाते हैं, इसके बाद उदाहरण सीखते हैं। तो इंडक्टिव रीजनिंग जो तर्क वाली बुद्धि होती है, जो तर्क हम लोग करते हैं, ये भी एक बुद्धि का प्रकार होता है। तो इसमें क्या है कि कोई भी चीज़ों को हम उदाहरण से समझते हैं या नियम से फिर उदाहरण समझते हैं, तो ये भी एक बुद्धि का ही संघटक है, इसको भी हम लोग सही से समझेंगे इस चीज़ को, ठीक है। तो कुल मिलाकर इन सब चीज़ों में जो Thurston थे, इन्होंने स्पीयरमैन के जो जी फैक्टर की थ्योरी थी उसको स्वीकार नहीं कहा और कहा कि संज्ञानात्मक कार्यों के बीच जो सहसंबंध का जो आधार है वो सामान्य तत्व नहीं है, बल्कि एक ही समूह की कुछ योग्यताएं होती हैं, ठीक है। एक ही समूह की कुछ योग्यताएं होती हैं, वो एक चीज़ नहीं होती है। तो इस तरह से हम आपको इस तरह से मैंने आपको बताया कि किस तरह से यहाँ पर जो योग्यताएं होती हैं वो मिलकर काम करती हैं। जैसे यहाँ पर जो सात योग्यताएं दी गई हैं, इन सभी बुद्धि की योग्यताओं को मिलकर ही बुद्धि कहा जाता है, ठीक है। तो बस इस चीज़ को मैंने आपको समझाने का पूरा पूरा प्रयास किया। तो आप वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और शेयर कीजिए और, और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।